जाहिन तो आज हम लोग आए हैं यहाँ पर रिव्यू करने के लिए अक्षे आर्श अकाडमी फिर हम लोग देखते हैं चलिए फिर दिखाते हैं आप लोगों को कलास तो जैसा कि अभी हम लोग सिड़ी पर चल रहे हैं और आगे बढ़ते हुए देखेंगे कि अक्षे सर का कलास कहा और किस परकार से यह कलास लेते हैं तो यहाँ पर देख रहे हैं कि आयरो देदी आ गिया है कि आपको किधर से जाना है कलास कितने उपर आगे यहाँ भी आपको मिलेगा अच्छा आर्स अकैडमी मुबाइल नंबर भी यहाँ है तो फैनली हम लोग जो है सो कलास के नजदिक आ गया है यहाँ पर बोर्ड लगा हुआ है अच्छे सक्सेज जॉन का जिसमें यह बताते हैं आर्स 11-12 दोनों पर आते हैं साथ में बी एक का आल समिस्टर अब हम कलास की और आ गये हैं तो यहाँ पर भी बोर्ड लगा हुआ है अच्छे सक्सेज जॉन का साथ में यहाँ बच्चे बैठे हैं गुड मॉर्णिंग अल अफ्या स्टूडेंट्स अब लोगों से हम कुछ पुछने के लिए चाहते हैं तो अभी कुछ पुछेंगे तो आपकी आज जवाब दे दोगे अच्छली ठीक अभी सब क्या कर रहें अभी सब को टेस्ट लिख रहें तो यहाँ पर दिखाएंगे सभी को इसारे बच्चे अभी टेस्ट लिख रहे हैं सभी को तयारी करके आए हुए है ना तो आप पहले अपना नाम बताईएगा समा खान समा खान और यह इंगलिस का टेस्ट लिख रहे हैं कितने घंटे का टेस्ट है आपका थ्री आवर्स का है थ्री आवर्स का है ना इसमें अब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों हैं यह सर दोनों है आप इसकी पढ़ाई किये हैं यह सर यह अचानक से लिख रहे हैं नो सर पढ़ा जो पर एक्षे सर्जी जो एसो कलास करवाते हैं और सारे बच्चे का टेस्ट लिया जारहा है बताया जा रहा है कि यह एक्जाम में जिस परकार से फैनल में आएगा सेम उसी परकार से करवाया जा रहा है ठीक है और लगातार 28 दिन का है जिसमें से 3 से 4 उप्या का खर्च पढ़ रहा है एक टेस्ट का अगर जो भी हजारी बाग का इच्छुक बच्चे हैं जो भी 12 में है जिनका एक्जाम आए दिन आने वाला है होली के बाद मार्च में तो वो बच्चे जो है सो आ करके टेस्ट लिख सकते हैं बहुत ही कम में यानि कि अगर हम नॉर्मली कहीं देखे तो एक टेस्ट पेपर का लगभग 10 उर्पया तो जरूर पढ़ता है लेकिन यहाँ पर 10 ना लेकर के 3 से 4 उर्पया में एक टेस्ट कम्पलीट करवा जा रहा है और टेस्ट का कितने पेज है टेस्ट का आपका दोनों सैट लगा करके 4 पेज है ठीक है जिसमें आपका टेस्ट लिया जा रहेगा और इसमें अब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों है तो इच्छुक बच्चे जो भी है डिस्क्रिप्शन में सारा जो एसो डिटेल दे दिया जाएगा उस पे कॉंटेक्ट करके अच्छे सर से मिल करके टेस्ट लिखना चाहते हो तो लिख लेंगे करके अच्छुक बढ़के ये जुदे करके अच्छुक्छुक्ट